Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। और आज है जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है अधिगम स्थानांतरण, लर्निंग ट्रांसफ़र हमारा टॉपिक है। तो इसके बारे में बात होगी। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। पिछले वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से पिछले वीडियो अच्छे से देख सकते हैं और बाल विकास की अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, देखिए टेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या सुपर टेट देने जा रहे हैं या सी टेट देने जा रहे हैं, सभी के लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण है। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। देखिए अधिगम स्थानांतरण लिखा हुआ है। अधिगम स्थानांतरण से तात्पर्य पहले सीखे गए कौशल का वर्तमान कौशल पर प्रभाव पड़ना ही अधिगम स्थानांतरण है। जैसे लिखा है, ट्रक चलाने में सीखा गया कौशल कार चलाने की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। मैं आपको थोड़ा समझाता हूं कि अधिगम स्थानांतरण क्या होता है। जैसे मान लीजिए ए कोई सिचुएशन है जिसमें हमने कुछ सीखा और बी दूसरी सिचुएशन है, तो पहली सिचुएशन में सीखा गया ज्ञान जब बी जो आपकी दूसरी सिचुएशन है उसमें काम में आ जाए या दूसरी सिचुएशन को हेल्प करे, तो वो होता है आपका लर्निंग ट्रांसफ़र। ठीक है, जैसे आप ट्रक चलाना जान जाते हैं तो आप कार चलाना भी जान जाएंगे। तो यही है अधिगम स्थानांतरण कि एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति को प्रभावित करता है, यानी दूसरी परिस्थिति में सहायक बनता है, तो आपका अधिगम स्थानांतरण होता है। परिभाषा है, देख लेते हैं। परिभाषा है विटेकर की। ये कहते हैं भैया, प्रशिक्षण के अंतरण से तात्पर्य किसी एक कौशल या विषय वस्तु के सीखने का किसी दूसरे कौशल या विषय वस्तु के सीखने पर पड़ने वाले प्रभाव से होता है। ज़्यादा महत्वपूर्ण परिभाषा नहीं है, महत्वपूर्ण परिभाषा तो बहुत सारी हैं, लेकिन जो है ऐसा टॉपिक है परिभाषा मिलती नहीं है। आपको जो है अधिगम स्थानांतरण यानी अधिगम अंतरण के प्रकारों के बारे में अच्छे से जानना है। लिखा गया है अधिगम अंतरण के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से? धनात्मक अधिगम अंतरण, पॉजिटिव लर्निंग ट्रांसफर। दूसरा होता है ऋणात्मक अधिगम अंतरण, दूसरा मतलब ऋणात्मक अधिगम अंतरण। तीसरा होता है शून्य अधिगम अंतरण। तो इनको जो है आप लोग याद रखिए। आइए जानते हैं इनके बारे में डिटेल से। धनात्मक अधिगम अंतरण क्या होता है? देखिए लिखा है, एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में काम में आ जाए तो ये होता है आपका धनात्मक अधिगम अंतरण, यानी पॉजिटिव चीज। एक परिस्थिति में हमने सीखी और उसको दूसरी परिस्थिति में यूज कर लिया, तो वही होता है आपका धनात्मक अधिगम अंतरण। जैसे हिंदी भाषा का ज्ञान जो है भोजपुरी भाषा को सीखने में जब यूज आ जाए तो ये होगा आपका धनात्मक अधिगम अंतरण। वही तो लिखा गया है, हिंदी भाषा का ज्ञान का उपयोग भोजपुरी भाषा के सीखने में प्रयोग करना, तो ये होता है धनात्मक अधिगम अंतरण।
देखिए, धनात्मक अधिगम अंतरण को जो है तीन भागों में बांटा गया है। पहला है आपका क्षैतिज अधिगम अंतरण, दूसरा आपका ऊर्ध्व अधिगम अंतरण, तीसरा आपका द्विपार्श्वीय अधिगम अंतरण। ठीक है, आइए इनके बारे में जान लेते हैं। लिखा है क्षैतिज अधिगम अंतरण क्या होता है। लिखा है जब एक स्थिति में सीखा गया ज्ञान उसी के समान स्थिति में उपयोग में आ जाए तो होता है आपका क्षैतिज अधिगम अंतरण। जैसे लिखा है गणित के सरल जोड़ के बाद हासिल के जोड़ करना। कह सकते हैं क्षैतिज अधिगम अंतरण क्या होता है कि एक स्थिति में सीखा गया ज्ञान उसी के समान स्थिति में जो है उपयोग में आता है तो आपका होता है क्षैतिज अधिगम अंतरण। जैसे हमने सरल जोड़ जो है सीखे थे, आठ और चार जोड़ा गया तो बारह आ गया। अब इसी को अच्छे से करने के लिए यानी हासिल जोड़ करने के लिए जो है पहली स्थिति में जो हमने प्रोसेसिंग सीखी थी जोड़ की, उसको जो है इस प्रोसेसिंग में जोड़ लिया, यानी समान सिचुएशन है, थोड़ा सा डिफरेंट है, मतलब थोड़ा सा उच्च लेवल की है। तो लिखा है गणित के सरल जोड़ के बाद हासिल के जोड़ करने वाला, ये होता है आपका क्षैतिज अधिगम अंतरण। चौवालीस में छब्बीस जोड़ा सत्तर आ गया, तो यही होता है आपका क्षैतिज अधिगम अंतरण। अगला है आपका ऊर्ध्व अधिगम अंतरण। लिखा है एक, जब एक विषय का ज्ञान दूसरे विषय में प्रयोग में आ जाए तो ये आपका होता है ऊर्ध्व अधिगम स्थानांतरण। जैसे बीज गणित का ज्ञान रेखा गणित में प्रयोग हो जाना, समझ गए। अगला प्रश्न है द्विपार्श्वीय अधिगम अंतरण। देखिए हमारे शरीर के जो है दो भाग होते हैं, ठीक है, कितने भाग होते हैं? दो भाग होते हैं, दायां और बायां। तो वही लिखा गया है जब शरीर के बाएं भाग का ज्ञान शरीर के दूसरे भाग में स्थानांतरित हो जाए तो यह आपका होता है द्विपार्श्वीय अधिगम अंतरण। दाएं हाथ के बाद बाएं हाथ से लिखना, ये होता है आपका द्विपार्श्वीय अधिगम अंतरण। देखिए ये तो हो गया आपका धनात्मक अधिगम अंतरण। धनात्मक में क्या था कि एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में यूज हो जाए तो आपका धनात्मक होता है। ऋणात्मक जो है इसका उल्टा होता है। जब एक परिस्थिति में यानी एक स्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी स्थिति में काम ना आए तो यह आपका होता है ऋणात्मक अधिगम अंतरण। जैसे संस्कृत भाषा सीख ली, संस्कृत भाषा सीखने के बाद इंग्लिश भाषा सीखना, तो भैया संस्कृत का इंग्लिश में कहीं उपयोग है? नहीं है। तो यही होता है आपका ऋणात्मक अधिगम अंतरण, यानी एक स्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी स्थिति में काम में ना आए तो ये आपका होता है, क्या होता है? ऋणात्मक अधिगम अंतरण। अगला है आपका शून्य अधिगम अंतरण। लिखा है जब एक स्थिति में सीखा गया ज्ञान दूसरी स्थिति में ना तो सहायक बने और ना ही बाधक बने तो ये होता है आपका अधिगम कौन सा स्थानांतरण? शून्य अधिगम स्थानांतरण। जैसे रहीम के दोहे के बाद कबीर का दोहा पढ़ना, ये होता है भाई रहीम के दोहे का कोई और अर्थ है और कबीर के दोहे का कुछ और अर्थ है, तो ये आपका होता है शून्य अधिगम स्थानांतरण। यानी एक स्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी स्थिति में ना तो सहायक हो और ना ही बाधक बने तो ये आपका होता है अधिगम स्थानांतरण कौन सा? शून्य अधिगम स्थानांतरण। तो ये तो होता है अधिगम स्थानांतरण के प्रकार। अब अधिगम स्थानांतरण के कुछ सिद्धांत हैं, ज़्यादा नहीं जानना है, केवल उनके नाम और उनके प्रतिपादकों के बारे में आपको रट लेना है। लिखा है समान तत्व का सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक महोदय ने। सामान्यीकरण का सिद्धांत किसने दिया? सी एच जेड ने। सामान्य व विशिष्ट तत्व का सिद्धांत किसने दिया? स्पीयरमैन ने। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, एक बार याद कर लीजिए, आंख मीच करके, आंख बंद करके याद कर लीजिए। समान तत्व का सिद्धांत किसने दिया भैया? थॉर्नडाइक ने। सामान्यीकरण का सिद्धांत किसने दिया? सी एच जेड ने। सामान्य व विशिष्ट तत्व का सिद्धांत किसने दिया है? स्पीयरमैन ने। तो ये आपका जो छोटा सा टॉपिक था यहीं पर समाप्त होता है। अब आपके लिए जो है कुछ प्रश्न हैं। पहले प्रश्न है एकदम, समान तत्व का सिद्धांत जो है किसने दिया है? किसने दिया भैया समान तत्व का सिद्धांत? रॉस ने, जड ने, थॉर्नडाइक ने, रूसो ने। तो सभी को पता है थॉर्नडाइक महोदय ने दिया है। अगला है रहीम के दोहे के बाद कबीर के दोहे पढ़ना कौन सा अधिगम अंतरण होगा? शून्य अधिगम अंतरण, धनात्मक अधिगम अंतरण, ऋणात्मक अधिगम अंतरण या क्षैतिज अधिगम अंतरण। रहीम के दोहे के बाद कबीर के दोहे पढ़ना, या इसको उल्टा कर लें, कबीर के दोहे के पढ़ने के बाद रहीम के दोहे पढ़ना, तो ये किस प्रकार का अंतरण होगा? शून्य अधिगम अंतरण। अगला प्रश्न है धनात्मक अधिगम अंतरण के कितने प्रकार होते हैं? दो, तीन, चार, पाँच। धनात्मक अधिगम अंतरण के कितने प्रकार होते हैं? ये होते हैं तीन। अगला है बीज गणित का ज्ञान रेखा गणित में प्रयोग हो जाना कौन सा अधिगम अंतरण होगा? शून्य अधिगम अंतरण, ऊर्ध्व अधिगम अंतरण, ऋणात्मक अधिगम अंतरण या इनमें से कोई नहीं। क्या एक और है? नहीं, एक ही प्रश्न, चार ही प्रश्न थे। तो क्या होगा? बीज गणित का ज्ञान रेखा गणित में प्रयोग कर लेना कौन सा अधिगम अंतरण का प्रकार नहीं है? न, मतलब है, थोड़ा गलत गलत हो गया। अधिगम अंतरण का प्रकार है तो ये होगा आपका ऊर्ध्व अधिगम अंतरण। बी ऑप्शन आपका सही है। तो चार प्रश्न थे, जितने भी सही करें कमेंट करके जरूर बताएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। थैंक यू फ्रेंड, धन्यवाद।